अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Tasty Masoor Pulao, बिना चिकन और बिना मटन का। ये सिंपल सा पुलाव बहुत ही टेस्टी बनता है। तो रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए पौना कप अक्खा मसूर लेंगे, अच्छी तरह से वॉश करके एक घंटे के लिए इसे भिगा लेंगे। और दो कप चावल लिया है, इसे भी वॉश करके बस आधे घंटे के लिए भिगा लेना है हमें। फिर पुलाव बनाने के लिए एक बर्तन में ऑयल गरम करेंगे पौना कप, इसी में ऐड कर लेंगे दो से तीन बड़े चम्मच घी।
और
तेल और घी दोनों ऐड करने से पुलाव का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इनके गर्म हो जाने पर इसमें ऐड कर लेंगे आलू। तो दो मीडियम साइज़ के आलू को मैंने बड़ा बड़ा कट किया है और आलू को हमें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। गोल्डन होने तक आलू को फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हमारे आलू देखिए अच्छी तरह से सुनहरे हो चुके हैं। बस इन्हें ऑयल से बाहर निकाल लेंगे और सेम ऑयल में ऐड कर लेंगे गरम मसाले, दो दालचीनी के टुकड़े, एक स्टार फूल, एक काली इलायची, दो तीन हरी इलायची, दो तीन लौंग, कुछ काली मिर्च और एक टेबलस्पून शाही ज़ीरा। शाही ज़ीरा ना हो तो आप रेगुलर वाला नॉर्मल ज़ीरा ले लें। कुछ सेकंड्स के लिए मसालों को फ्राई कर लेंगे ऑयल में। फिर इसमें ऐड कर लेंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज, पतली स्लाइसेस में कट की हुई, और प्याज को फ्राई कर लेंगे। तो प्याज को हमें हल्का गोल्डन होने तक यहाँ पर फ्राई करना है। यहाँ देखिए हमारी प्याज जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब ऐड कर लेंगे इसमें दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसकी कच्ची स्मेल जाने तक भून लेंगे।
गला ख़राब होने की वजह से ना आवाज़ मेरी ठीक से नहीं आ रही है, तो प्लीज़ सॉरी।
फिर इसमें ऐड कर लेंगे हम टमाटर। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, रफली कट करके ऐड कर लेंगे। इसी के साथ ऐड करेंगे दो टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी मिर्च, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून garam masala powder, एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक। तो ये सारे मसाले इसमें ऐड कर लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें जब अच्छे से मिक्स हो जाए तब थोड़ा सा इसमें दो टेबलस्पून जितना पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले जले नहीं, और फिर कवर करके टमाटर के सॉफ्ट हो जाने तक पका लेंगे। यहाँ देखिए हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट होने लगे हैं और बस एक मिनट के लिए अभी इसे भून लेंगे। हम सारी चीज़ों को एक साथ चला लेंगे। अब भिगोई हुई अपनी अक्खे मसूर इसमें ऐड करेंगे। इसी के साथ मैंने यहाँ पर एक मैगी का क्यूब ऐड किया है, अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, अच्छा टेस्ट आता है इसे ऐड करने से। अब आधा कप के करीब पानी ऐड कर लेंगे ताकि दाल जो है वो हमारी आधी से ज़्यादा गल जाए। तो हमें बस दाल को यहाँ पर सत्तर से अस्सी परसेंट तक गलाना है।
कवर करके लो फ्लेम पर हम पका लेंगे पानी के सूखने तक। तो यहाँ पर हमने कवर करके पकाया है और दाल भी जो है हमारी सत्तर परसेंट तक गल चुकी है। बस इतना ही गलाना है दाल को, बाकी की जो दाल है चावल के साथ गलेगी। अब फ्राई करके रखे हुए आलू इसमें ऐड कर लेंगे और इसी के साथ ऐड करेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और तीन से चार हरी मिर्चें, साबुत मिर्चें ऐड करेंगे। अच्छा फ्लेवर आता है धनिया, मिर्ची और पुदीने का। अगर पुदीना है तो आप वो भी ऐड कर लीजिए। फिर भिगाए हुए चावल इसमें ऐड कर लेंगे और बिल्कुल हल्के हाथों से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। चावल हमारे भिगोए हुए इसीलिए ये टूट सकते हैं, तो बस हल्का हल्का ही चलाएंगे। अब दो कप चावल के लिए मैंने यहाँ पर तीन कप पानी ऐड किया है। बिल्कुल परफेक्ट होता है इतना मेजरमेंट। तो तीन कप पानी ऐड करने के बाद थोड़ा सा नमक ऐड कर लेंगे। नमक हमने पहले भी ऐड किया है तो उसको ख्याल में रखते हुए नमक ऐड कीजिएगा। नींबू का रस इसमें ऐड कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार पुलाव की रेसिपी है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी। तो बस हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को और हम इसे पकने देंगे। अब मीडियम हाई फ्लेम पर कवर करके पका लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पकाते हुए हमें सात आठ मिनट हो चुके हैं और पानी जो है वो लगभग सूखने पर है। तो इसी तरह से सारा पानी हमें सुखा लेना है पुलाव का। तो पानी सूख जाए उसके बाद कवर करके हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर दम वाली आंच पर पका लेंगे बारह से पंद्रह मिनट के लिए।
तो यहाँ हमारा।
मज़ेदार सा masoor pulao बनकर तैयार है। बहुत ही झटपट से और बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।